अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, कुछ दिनों से हमें एक ही सवाल बार बार पूछा जा रहा है, वो है कि भाई हमारा खरगोश पानी नहीं पीते हैं, और कोई बोल रहा है कि भाई हमारा खरगोश बिल्कुल पानी नहीं पीते हैं। दूसरा कोई बोल रहा है कि अगर कोई खरगोश पानी नहीं पीते हैं तो उनको कैसे पानी पिलाना चाहिए। तो इस तरह एक ही सवाल हमें बार बार घुमा फिरा कर पूछा जा रहा है, तो इसलिए हमने सोचा कि एक वीडियो इस मुद्दे पर बनाया जाए। तो फाइनली हम आपके लिए वीडियो लेकर चलाया। दोस्तों, अगर आपके खरगोश पानी नहीं पीते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो का पूरा अंत तक जरूर देखें। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि खरगोश क्यों पानी नहीं पीते हैं, अगर कोई खरगोश पानी नहीं पियेंगे तो उनमें से उनको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे कि खरगोश अगर पानी नहीं पीते हैं तो उनको कैसे पानी पिलाना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो तो ज़रूर शुरू होगा, लेकिन शुरू होने से पहले आपका छोटा भाई का एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वो है कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो बिना किसी देर के चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे खरगोश क्यों पानी नहीं पीते। दोस्तों, एक खरगोश पानी नहीं पीने के पीछे बहुत सारा रीजंस हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो रीजंस आते हैं वो है कि आपका जो खरगोश है वो इलनेस है, मतलब वो बीमारी है, उसका तबीयत ठीक नहीं है। अगर कोई खरगोश की तबीयत ठीक नहीं होते तो पानी पीना छोड़ देते हैं, साथ में खाना भी छोड़ देते हैं। उस टाइम पानी का जो फ्लावर होते हैं, मतलब जो स्वाद होते हैं, वो उनको पसंद नहीं होते हैं, तो इसलिए वो पानी पीना छोड़ देते हैं। दूसरा जो दोस्तों रीजन्स है वो है दोस्तों दूसरा रीजन्स है आपका जो खरगोश है उनका जो टीथ है उनमें प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब आपके खरगोश की टीथ में कोई इन्फेक्शन हो सकता है, नहीं तो दांत ढीला हो चुका है, इसलिए वो पानी पीना छोड़ देते हैं। तीसरा रीजन है आप खरगोश को अच्छी तरह डाइट मेंटेन नहीं कर रहे हैं। चौथा रीजन है आपकी जो खरगोश है वो दूसरे के सोर्स से पानी पी रहा है, आपको पता ही नहीं चल रहा है। दोस्तों, आप बात करेंगे अगर कोई खरगोश नहीं पानी पीते हैं तो उनको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। दोस्तों, अगर कोई खरगोश पानी नहीं पियेंगे तो उनको बहुत तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहले उनको डिहाइड्रेशन होगा, दूसरी बात उनका जो यूरिन है उनमें प्रॉब्लम आएंगे, उसका यूरिन कभी रेड होगा, कभी येलो होगा और कभी बहुत ही गंदी स्मेल आ सकता है। तीसरा है आपका खरगोश धीरे धीरे वेक हो जाएंगे और आपका खरगोश दुबला पतला होना शुरू होगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे अगर कोई खरगोश पानी नहीं पीते हैं तो उनको कैसे पानी पिलाना चाहिए। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको कुछ थोड़ा सा जानकारी देना चाहता हूँ। अगर आपकी खरगोश की वजन एक किलो है तो करीब 50 टू 150 मिलीलीटर्स पानी पियेंगे और आपकी खरगोश को 24 घंटे बिना पानी दिए हुए रख सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये रखना नहीं चाहिए। तो दोस्तों, अगर कोई खरगोश पानी नहीं पीते हैं तो उनको आप फोर्सफुली नहीं पिला सकते हैं, उनको इनडायरेक्टली पानी पिलाना होगा। दोस्तों, जब सीजन चेंज होते हैं, मतलब सर्दियों का मौसम आता है, उस वक्त भी खरगोश बिल्कुल पानी नहीं पीते हैं। तो आप जो है सर्दियों का मौसम है तो इस वक्त खरगोश पानी नहीं पियेंगे।
पियेंगे तो बहुत कम पियेंगे। और समर में खरगोश ज़्यादा पानी पीते हैं क्योंकि उस टाइम ज़्यादा गर्मी रहता है। दोस्तों अगर आपकी खरगोश इस वक्त पानी नहीं पी रहे तो आपको यह समझना होगा कि आप जो है सर्दी का मौसम है, इसलिए खरगोश पानी पीना कम कर दिया है। तो अगर आपकी खरगोश पानी नहीं पीते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो आप खाने के लिए डालते हैं, चाहे वो हरा चारा हो, वेजिटेबल्स हो, उनको अच्छे से धोकर देना चाहिए। इससे क्या होगा, जो आप खाने के लिए देंगे उसके शरीर में भी थोड़ा सा पानी रह जाएंगे और वो खाने के वक्त खरगोश के अंदर जाएंगे। और भी एक दोस्तों तरीका है, आप खरगोश को जिस फ्रूट्स पर और वेजिटेबल्स पर ज़्यादा से ज़्यादा पानी हो वैसे वाले खाना ज़्यादा दें। जैसे कि दोस्तों खीरा, इंग्लिश में जिसको ककुम्बर कहते हैं, बहुत सारे लोग खीरा नहीं समझ पाएंगे, तो खीरा आप ज़्यादा से ज़्यादा खिलाइए क्योंकि दोस्तों तो खीरा आप ज़्यादा से ज़्यादा खिलाइए क्योंकि खीरा में 95% पानी ही रहता है। दोस्तों दूसरा है वाटरमेलन, तो वाटरमेलन में ज़्यादा से ज़्यादा पानी रहता है। दोस्तों मेरा कहने का मतलब है जो वेजिटेबल्स और फ्रूट्स पर ज़्यादा से ज़्यादा पानी हो वैसे वाले खाना आपको देना होगा। इससे क्या होगा, खरगोश के अंदर इनडायरेक्टली पानी जाएंगे। दोस्तों आपको पता ही होगा जो पानी होते हैं वो जीव का जीवन होते हैं, तो इसलिए खरगोश के लिए भी पानी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि पानी जो है खरगोश के डाइजेस्टिंग सिस्टम में हेल्प करते हैं, शरीर को ठीक रखने के लिए भी हेल्प करते हैं। और भी बहुत सारे कारण हैं जिसके लिए खरगोश को पानी बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं अगले कोई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़।